हेलो दोस्तों, जय हिंद। स्वागत है आप सभी का Saurabh Computer के यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आप सभी के लिए होम गार्ड की वैकेंसी आ चुकी है राजस्थान में। जी हाँ दोस्तों, गृह रक्षक की वैकेंसी। आज के वीडियो में मैं आपको इसी वैकेंसी से रिलेटेड सारी जानकारी बताने वाला हूँ, जैसे कि इसमें अदर स्टेट वाले अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है, एज क्या रहेगी, फीस क्या रहेगी, सिलेक्शन प्रोसेस, हर एक चीज़ मैं आपको बताऊंगा। आप मेरे साथ वीडियो में आखिर तक बने रहना, वीडियो को स्किप मत करना और ऐसे ही हर वैकेंसी की अपडेट सबसे पहले जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। चलो दोस्तों आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कुल कितने पदों के लिए वैकेंसी आई हुई है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये जो वैकेंसी है टोटल 3842 पदों के लिए आई हुई है। अब हम बात करेंगे फ़ीस के बारे में, इसमें आपकी फ़ीस कितनी लग रही है। तो दोस्तों अगर आप जनरल में आते हैं और ओबीसी में आते हैं तो आपको ढाई सौ रुपये फ़ीस देनी पड़ेगी फॉर्म के लिए। और अगर आप एसटी, एससी, ईडब्ल्यूएस और एमबीसी वर्ग में आते हैं तो आपको दो सौ रुपये फ़ीस देनी पड़ेगी। इसके बाद हम बात करेंगे एज लिमिट के बारे में। तो दोस्तों आपकी जो मिनिमम एज है इसमें 18 साल मांगी गई है और मैक्सिमम एज 35 साल, ये जनरल वालों के लिए है। इसमें ओबीसी वालों को 3 साल की छूट मिलेगी और एससी एसटी वालों को 5 साल की छूट मिलेगी। अब हम बात करेंगे इसके क्वालिफिकेशन के बारे में, आपकी पढ़ाई क्या मांगी गई है दोस्तों। तो क्वालिफिकेशन के बारे में बात करें तो इसमें आपकी बहुत ही मिनिमम क्वालिफिकेशन मांगी गई है, जो कि 8th पास। जी हाँ दोस्तों, 8th पास क्वालिफिकेशन मांगी गई। अगर आप 8th पास हैं तो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। तो सबसे पहले आपका फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा, जिसमें आपका हाइट, चेस्ट और वेट आ जाता है। फिर आपका पीईटी होगा, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट, जिसमें आपकी रनिंग, चिनअप, गोला फेंक ये सब आता है। फिर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। फिर आपका 20 मार्क्स होगा स्पेशल क्वालिफिकेशन के लिए। स्पेशल क्वालिफिकेशन क्या होती है मैं आपको बताऊंगा आगे। फिर आपका इंटरव्यू होगा। इंटरव्यू होने के बाद आपका मेडिकल टेस्ट होगा। आगे मैं आपको हर एक चीज़ बताऊंगा, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट में क्या क्या होगा, फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट क्या क्राइटेरिया रहेगा, ये हर एक चीज़ मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले आप ये देख लीजिए इसमें आपके मार्क्स किस प्रकार मिलने वाले हैं आपको। तो सबसे पहले आपका शारीरिक दक्षता परीक्षा के आपको 25 नंबर मिलेंगे। विशेष योग्यता आपका स्पेशल क्वालिफिकेशन, उसके आपको 20 नंबर मिलेंगे। आपका स्पेशल क्वालिफिकेशन क्या है मैं आपको आगे बताऊंगा क्या मांगा है उसमें। फिर आपका इंटरव्यू होगा, इंटरव्यू के आपके 5 नंबर मिलेंगे। आपका टोटल 50 नंबर का रहेगा। इसके हिसाब से ही आपकी मेरिट लिस्ट बनेगी। अब यहाँ पे आप देख लीजिए स्पेशल क्वालिफिकेशन के नंबर किस प्रकार से रहेंगे। अगर आपने एनसीसी किया है और आपके पास एनसीसी का ए सर्टिफिकेट है तो आपको 2 अंक मिलेंगे, बी सर्टिफिकेट है तो 4 अंक और सी सर्टिफिकेट है तो 6 अंक मिलेंगे। बाद अगर आपके पास कंप्यूटर सर्टिफिकेट है आरकेसीएल, आरएससीआईटी, D O E S E C किसी भी मान्यता प्राप्त संस्था द्वारा कंप्यूटर सर्टिफिकेट अगर आपके पास, तो आपको उसके चार अंक मिल जाएंगे। उसके बाद अगर आपने आई टी आई कर रखा है या फिर आपके पास डिप्लोमा है, आई टी और डिप्लोमा आपका किस फील्ड में होना चाहिए, जैसे कि electrician, fitter, plumber, welding, motor गाड़ी mechanic, diesel mechanic, carpenter, painter, fire technology and industrial safety, fireman, ये सब में आपका आईटीआई या फिर डिप्लोमा होना चाहिए। आपकी जो आईटीआई है एनसीवीटी से होनी चाहिए। अब हम बात करेंगे फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट के बारे में, जिसमें मेल की हाइट मांगी गई है एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर, फीमेल की हाइट एक सौ बावन सेंटीमीटर, चेस्ट की बात करें तो इक्यासी सेंटीमीटर बिना फुलाए, फुलाने के बाद छियासी सेंटीमीटर सिर्फ मेल के लिए, और वेट की बात करें तो सैंतालीस पॉइंट फाइव के जी सिर्फ फीमेल के लिए मांगा गया है। बारह जिला और सहारिया जिला के लिए इसमें छूट दी गई है, जिसमें हाइट इनकी एक सौ साठ सेंटीमीटर, महिला की एक सौ पैंतालीस सेंटीमीटर, चेस्ट बिना फुलाए चौहत्तर, फुलाने के बाद सेवेंटी नाइन और महिला के लिए वेट तिरालीस किलोग्राम मांगा गया है। इसके बाद हम बात करेंगे इसमें आपके फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट के बाद इसमें सबसे पहले आपकी दौड़ होगी, एक हज़ार मीटर की दौड़ होगी पुरुषों की, अधिकतम अंक पंद्रह रहने वाले हैं। साढ़े तीन मिनट में पूरा कर लेंगे तो पंद्रह अंक पूरे मिलेंगे। तीन मिनट पैंतालीस सेकेंड लगाएंगे दस अंक, चार मिनट तक पाँच अंक, उससे ज़्यादा होंगे तो एक भी अंक नहीं मिलेंगे। फिर महिलाओं के लिए आठ सौ मीटर की दौड़ होगी, अधिकतम अंक पंद्रह रहने वाले हैं। साढ़े तीन मिनट में दौड़ लेगी महिला तो पंद्रह अंक पूरा मिलेगा। तीन मिनट पचास सेकंड के दस अंक, चार मिनट दस सेकंड के पाँच अंक और उससे ज़्यादा होंगे तो एक भी अंक नहीं मिलेंगे। इसके बाद आपका चिनअप होगा, दस चिनअप के दस अंक, सात चिनअप के सात अंक, पाँच चिनअप के पाँच अंक और पाँच चिनअप से कम एक भी अंक नहीं मिलेंगे। चिनअप सिर्फ पुरुषों का होगा, महिलाओं का नहीं होगा। फिर महिलाओं का गोला फेंक होगा, चार किलो का गोला उनको फेंकना होगा। सोलह फीट अगर फेंक देंगे तो दस अंक पूरे मिलेंगे। पंद्रह फीट फेंकने पर सात अंक, चौदह फीट फेंकने पर पाँच अंक और चौदह फीट से कम फेंकेंगे तो एक भी अंक इसमें नहीं मिलने वाले हैं। ये सिर्फ महिलाओं का होगा, पुरुषों का गोला फेंक नहीं होगा। अब हम बात करेंगे आरक्षण प्रतिशत की, तो इसमें अनुसूचित जाति को सोलह प्रतिशत आरक्षण मिलेगा, अनुसूचित जनजाति को बारह प्रतिशत, अन्य पिछड़ा वर्ग को इक्कीस प्रतिशत और आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग को दस प्रतिशत। इसके जो ऑनलाइन फॉर्म है बारह जनवरी से चालू हो चुके हैं, जिसकी लास्ट डेट रहने वाली है ग्यारह फरवरी। इसका मतलब आप ग्यारह फरवरी तक इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी वैकेंसी है, आपको फॉर्म अप्लाई करना चाहिए।